एक बार की बात है, एक छोटे से गांव में मीना नाम की एक होनहार लड़की रहती थी। मीना पढ़ाई में बहुत होशियार थी और उसका सपना डॉक्टर बनने का था। लेकिन उसके माता-पिता किसान थे और उनका मानना था कि लड़कियों को ज्यादा पढ़ाने की जरूरत नहीं है। हालांकि मीना ने हार नहीं मानी। वह सुबह जल्दी उठकर खेतों में काम करती और फिर रात को देर से पढ़ाई करती। उसने अपनी पुरानी किताबों को बेचकर नए किताब खरीदे और गांव के पुराने डॉक्टर से मुफ्त में ट्यूशन लिया। एक दिन गांव में भयंकर बीमारी फैल गई। बहुत से लोग बीमार पड़ गए और कई मर भी गए। गांव का पुराना डॉक्टर भी इस बीमारी से नहीं बच पाया। गांव में दहशत का माहौल था। तभी मीना को याद आया कि उसने पुस्तकों में इस बीमारी के बारे में पढ़ा था। उसने गांव के लोगों को इकट्ठा किया और उन्हें बीमारी से बचने के तरीके बताए। उसने गांव के कुएं को साफ करने, मच्छरों को मारने और साफ सफाई का ध्यान रखने का सुझाव दिया। मीना की बातों को मानकर गांव के लोगों ने मिलकर काम किया। धीरे धीरे बीमारी कम होने लगी और लोग स्वस्थ होने लगे। गांव के लोगों ने मीना को अपना नया डॉक्टर मान लिया। मीना की कहानी पूरे इलाके में फैल गई। अब हर कोई मीना की हिम्मत और लगन की तारीफ कर रहा था। मीना के माता पिता को भी बहुत गर्व महसूस हो रहा था। कुछ साल बाद मीना शहर के बड़े मेडिकल कॉलेज में पढ़ाई करने लगी और अपना डॉक्टर बनने का सपना पूरा किया। गांव के बच्चों के लिए उसने एक छोटा स्कूल खोला ताकि उन्हें भी पढ़ने का मौका मिले। इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि हार न मानने से और मेहनत करने से कोई भी सपना पूरा किया जा सकता है। मीना की कहानी हमें यह भी बताती है कि शिक्षा सभी के लिए जरूरी है, चाहे वह लड़का हो या लड़की।